मैं हूं अपनीत और आज मैं आप लों को बताने वाला हूं MSI के दो गेमिंग लैप्टॉप जो बहुत ही जल्द आप लों के इंडिया में देखने को मिलने वाला हूं जिसके परफॉर्मेंस लेबल आपको डेक्स्टॉप के बराबर की देखने को मिलेगी तो देखते हैं फटा-फट की वह दो गेमिंग लैप्टॉप आखिर कौन से हैं तो सबसे पहले लैप्टॉप थो सबसे पहले लैप्टॉप है दोस्तों MSI GT 76 Titan and second one is GE 65 Radar यह दो लैप्टॉप है और आज हम बात करेंगे दोनों भी लैप्टॉप में तो चलिए हम देखते हैं फटा-फट जीडी 676 के बारे में तो सबसे पहले आपको मिल जाता है दोस्तों 17.3 इंचिस की आपको HD 4K Panels के साथ में जो 144Hz के आपको refresh rate वाला आपको यहां पर मिल जाता है complete display जो completely thin bezel है और काफी अच्छा खासा आपको यहां पर display आने की 4K quality के अंदर देखने को मिलेगा तो आप इसके इंदर हड़ तरह का काम कर सकते हैं जैसे कि आप यहां पर gaming कर सकते हैं वीडियो rendering कर सकत हैं और graphic work जैसे तो आप कोई काम जो है बड़े ही आसामी तरीके से यहां पर कर पाएंगे तो यहां performance के अगरा बात करके चले तो आपको आइन का प्रोसेसर 9th generation वाला 8-core का CPU आप आपको देखने को मिल जाता है जो 5.0 GHz की जहां पर आप इसके प्रोसेसिंग की speed है यान की maximum overclockable है 5.0 GHz तक तो 5.0 GHz दोस्तों बाक भी जादा होता है और अभी तक कि किसी वे laptop के अंदर 5.0 GHz तक दोस्तों आपको upgradeable भी नहीं मिलता है देखने के लिए तो RAM की बात करें यहां पर तो आप 128GB तक यहां पर आप maximum जो हैं आपको अप्ग्रेड कर सकते हैं जो अब भी जाते हैं इसके अंदर slots की आने की storage की तो storage के अंदर दोस्तों आपको customizeable है याने की upgradeable मिल जाता है आपको यहां पर M2 के आपको यहां पर तीन slots देखने को मिल जाते हैं और 2.5 inch की setup आपको यहां पर एक मिल जाएगा जो से आप अप्ग्रेड कर सकते हैं अपने इसाब से आ यहां पर इतने सारे जावंचियों को यूज कर रहे हैं और इसके साब से फिर तो ग्राफिक कार्ड जो है वह भी काफी बैतरी यहां पर मिलना ही चाहिए तो यहां पर आपको देकर चल रही है MSI जो है दोस्तों RTX 2080 जो काफी लाजवाब है और 2080 दोस्तों आपस में 2080 सीर और यूज़ी सिवात है कि जब इतनी सारे चीहों को यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा पावर जो है वो कंसम्चन होगा और जब ज़्यादा पावर होगा तो पैसे मसीन ज़्यादा ही होगी तो इसके लिए तो यहां पर आपको सूपर बूश टेक्निलोजी सकाना जो एक normal giving laptop से 2.5 times जो है यहाँ पर आपको ज्यादा airflow देता है जो आपके motherboard को यानि कि आपके system को जो है वो काफी ज्यादा जो है वो cool रखेगा और बिल्कुल भी आपको laggy experience देखने को यहाँ पर नहीं मिलने वाला है तो चलिए हम देख लेते हैं कि आपकर इसके अदर हमें extra स्लॉट समें क्या क्या देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर आपको USB type A بयाने कि यहां पर reducing जाते हैं आपको रहीं जाता है तो बहुत सारे आपको इहां पर और डिस्प्ले पॉट सीग पर गुर्ण करने की लिए आपको मिल जाता है आपको isla पिया की प्रासेसर ही जो अपर एक गोडन लाजमी है और बिल्कुल होगा ही, तो यह है दोस्तो हमारा performance और इसके पोर्ट जो इसके connectivity है तो अब हम देख लेते हैं दोस्तो इसकी बैटरी का backup तो बैटरी बैक अपर आपको 8 cells वाली आपको यहां पर इसके अंदर बैटरी देखने को मिलने वाली है 8 cells की बैटरी की वाज़से दोस्तो आप इसमें अराम से जो है 5-6 घंटे तक जो है अराम से इसे गेम खेल पाएंगे वन टाइम के चार्ज connectivity में तो इसमें connectivity के options में दोस्तो आपको यहां पर जो है दो connectivity options यहां पर मिल जाते हैं जो फॉस्टर है अधर किसी और भी गेमिंग लैप्टॉप से या किसी अधर ब्रैंड से तो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है आप देखने को मिलेगा तो overall दोस्तों यहां पर जो है इसकी अब आती है सब कुछ हमने देख लिया है model जो है आपको में आप सामने देखी रहा होगा और साथी साथ में दोस्तों जो है अब है इसका वेट टो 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 टरकी हमने आपर बहुत सारी चीज़ों को करती है आप काफी आदा powerful laptop है तो इसका weight कितना होना चाहिए तो यह दोस्तों देखो यह आपके देखा जाए कि आने कि अगर आप ज्यादा यह दोस्तों बहुत से भी ज्यादा ओवर है लेकिन इसका weight है दोस्तों 4.5 kg इसका total weight है जो काफी ज्यादा हो जाता है 4.5 kg लेकिन हाँ जो इन्होंने यहां पर आपको feature देखर चल रही है जो इस पैक देखर आपको चलने लग रही है तो वह दोस्तों काफी जादा चैनल स्क्ने कि उसाब से जो इंडिया में आने के बाद पता ने कि व आपको कितने में मिलने वालय है लेकिन इसका जो टॉकम रेडर जो था वो second model है इसमें फर्क इतना है कि यहाँ पर आपको 144 Hz की आपको यहाँ पर मिल जाती है रिफ्रेस्ट लेकिन आपको 244 Hz का आपको मिल जाता है तो बहुत ही ज़र लौश होगा तो जैसी आये तो कोशिस करेंगे की कंपनी से मंगवाया के आपके लिए से अन्बॉक्स एम गया करें तो देखते हैं अज के लिए तना ही दूस्तों स्यू अपर और उम्मीद करता है वीडियो का आपको मिल जाएगा आपको सारे हमारे यान आपको मिल जाएगा वहाँ जागर किया वसे देख सकते हैं तो आज के लिए नहीं स्यूवाइब एक आपके लिए नेक्स्ट वान